मंत्री मल्लारेड्डी ने मेडचल जिले के नागारम नगर पालिका का दौरा किया। नागारम नगर पालिका के कई वार्डों में शिलान्यास किया गया। मंत्री मल्लारेड्डी ने 70 लाख रुपए की निधि से विकास कार्यक्रमों का शिलान्यास किया। मंत्री मल्लारेड्डी ने कई उद्घाटन समारोह भी किए। मंत्री ने कहा कि मुख्यमंत्री केसीआर के नेतृत्व में राज्य में कई विकास होंगे। इस कार्यक्रम में नगर पालिका अध्यक्ष चंद्रा रेड्डी, पार्षद, अधिकारी और नेता शामिल हुए। बीआरएस विधायक भेती सुभाष रेड्डी ने उप्पल का टिकट नहीं मिलने पर नाराजगी जताई है। बंडारू ने लक्ष्मा रेड्डी को क्यों दिया टिकट? क्या उन्होंने कभी पार्टी का झंडा उठाया था? आपने पार्टी के लिए क्या किया? उन्होंने पूछा। उन्होंने जानना चाहा कि टिकट उन्हें क्यों नहीं दिया गया। उन्होंने कहा कि क्या कथित तौर पर आप भ्रष्टाचार और अनियमितता करने वालों को टिकट देते हैं? क्या आंदोलनकारियों को विधायक नहीं होना चाहिए? उन्होंने पूछा। मुझे किस पाप के कारण निकाला जा रहा है? अगर कुछ गलत किया हो तो बताएं। बकरे की बलि देने से पहले उसे चारा डाला जाता है। मुझे तो वो भी मौका नहीं दिया गया। फांसी पर लटकाए गए कैदी की भी आखिरी इच्छा पूछी जाती है और उसके बाद ही फांसी दी जाती है। मुझे तो ऐसा मौका भी नहीं दिया गया। उन्होंने अपना दुख व्यक्त करते हुए कहा कि क्या मैंने कहीं कब्जा किया या फिर दलित बंधु में कमीशन लिया? सुभाष रेड्डी ने पूछा। उन्होंने कहा कि वह कुछ दिन और इंतजार करेंगे। उन्होंने खुलासा किया कि वह सप्ताह के 10 दिनों के भीतर भविष्य की गतिविधियों की घोषणा करेंगे। हैदराबाद में स्कूल शिक्षा निदेशक के कार्यालय के पास तनाव का माहौल बना हुआ है। डीएड बीएड अभ्यर्थी यह कहते हुए धरने पर बैठ गए हैं कि शिक्षकों के पदों की संख्या कम कर दी गई है। नतीजन लकड़ी का पुल मेट्रो स्टेशन के पास भारी पुलिस तैनात की गई। अभ्यर्थियों की मांग है कि सीएम केसीआर द्वारा विधानसभा में दिए गए वादे के मुताबिक तेरह हजार शिक्षक पद भरे जाएं। शिक्षक के पद को बढ़ाए जाने के नारे लगाए गए। राज्य में तेरह हजार पाँच सौ शिक्षकों के पद खाली है तो सिर्फ पाँच हजार पदों को भरने के लिए अधिसूचना जारी होने पर अभ्यर्थियों ने आक्रोश जताया। उन्होंने सभी रिक्त पदों को भरने की मांग की। उन्होंने चेतावनी दी कि जब तक पद बढ़ाने पर निर्णय नहीं लिया जाता तब तक वे प्रदेश भर में धरना प्रदर्शन करेंगे। उन्होंने तय किया कि जब तक सरकार इस पर जवाब नहीं देगी तब तक विरोध नहीं रुकेगा। पुलिस ने प्रदर्शनकारियों को रोका। इससे पुलिस और आवेदकों के बीच बहस हो गई। इसके चलते पुलिस ने पुलिस ने डीएड बीएड अभ्यर्थियों को गिरफ्तार कर लिया। अभ्यर्थियों का आरोप है कि पुलिस ने उन पर हमला किया। डीएड बीएड अभ्यर्थी बेंचों में स्कूल शिक्षा निदेशक के कार्यालय आ रहे हैं। धरने में आने वाले अभ्यर्थियों को पुलिस पहुंचते ही हिरासत में ले रही है।
मंत्री तलसानी श्रीनिवास यादव ने हैदराबाद के गोशा महल में बीसी जाति के श्रमिकों को वित्तीय सहायता प्रदान की। मंत्री ने कहा कि मुख्यमंत्री केसीआर सभी समुदायों के विकास के लिए काम कर रहे हैं। पता चला है कि अगले महीने की दो तारीख को 12,000 डबल बेडरूम घर बांटे जाएंगे। मंत्री तलसानी ने कहा कि कांग्रेस हर दिन वोट लेने के अलावा जनता के बारे में नहीं सोचती। उन्होंने आरोप लगाया कि उन्हें 50 वर्षों तक राज्य पर शासन किया, तब उन्होंने गरीबों को पेंशन देने के बारे में नहीं सोचा। यदि मुख्यमंत्री केसीआर गृह लक्ष्मी योजना के तहत घरों के निर्माण के लिए तीन लाख रुपए दे रहे हैं तो यह कहना कितना उचित है कि वे छह लाख रुपए देंगे। उस पार्टी के नेताओं ने इस बात पर गुस्सा जताया कि वे बिना न्यूनतम जानकारी के बात कर रहे हैं। सत्ता के लिए गलत व्याख्यान और कार्यान्वयन न करने के लिए आलोचना की गई। बीआरएस ने वेयर हाउस कॉरपोरेशन के चेयरमैन साई चंद की पत्नी रजनी और बच्चों को एक करोड़ रुपए की सहायता दी, जिनका हाल ही में दिल का दौरा पड़ने से निधन हो गया था। मंत्री सबिता इंदिरा रेड्डी, विधायक मंची रेड्डी, किशन रेड्डी और बीआरएस नेता दासोजू श्रावण ने पार्टी की ओर से उन्हें चेक प्रदान किया। उन्होंने कहा कि अगर वह गुलाबी छतरी के नीचे है तो यह सीएम केसीआर के दिल में होने जैसा ही है। उन्होंने कहा कि उन्होंने जीवन भर मानवीय स्पर्श बनाए रखा। यह कहावत अक्सर उन लोगों द्वारा उपयोग की जाती है जो बीआरएस पार्टी के जन्म के बाद से ही सीएम केसीआर का अनुसरण करते हैं। उन्होंने कहा कि हालिया घटनाक्रम से यह स्पष्ट हो गया कि यह अक्षरशः सत्य है। उन्होंने कहा कि अगर पार्टी कार्यकर्ताओं की आकस्मिक मृत्यु होती है तो बीआरएस उनके परिवारों के साथ खड़ी रहेगी। पार्टी नेताओं ने कहा कि साई चंद और कुसुमा जगदीश के परिवार इस बात का सबूत है कि सीएम केसीआर उन लोगों की रक्षा कर सकते हैं जो पार्टी में विश्वास करते हैं और अनुशासित सैनिक के रूप में काम करते हैं। मेडचल जिले के कुतुबुल्लापुर विधानसभा क्षेत्र के दुल्लापल्ली स्थित सेंट पीटर इंजीनियरिंग कॉलेज में ओरिएंटेशन दिवस का आयोजन किया गया। कार्यक्रम में मुख्य अतिथि के रूप में स्थानीय विधायक केपी विवेकानंद शामिल हुए। एमएलए इंजीनियरिंग के पहले साल ही एक लक्ष्य चुनकर उसे हासिल करने की दिशा में आगे बढ़ाना चाहते हैं। विधायक ने कहा कि ये चार साल हर छात्र के लिए बहुत मूल्यवान है और यह उनका भविष्य तय करने का समय है। उन्होंने कहा कि प्रबंधन और शिक्षण स्टाफ छात्रों को उज्जवल भविष्य प्रदान करने के लिए कड़ी मेहनत कर रहे हैं। इस अवसर पर उन्होंने विद्यार्थियों को बधाई दी। इस कार्यक्रम में अध्यक्ष बाल रेड्डी, सचिव के वी रेड्डी, अकादमिक निदेशक टी सरोजा रेड्डी, प्रशासनिक निदेशक टी अनुराधा रेड्डी, प्रिंसिपल के श्री ललिता, बोर्ड सदस्य यू राजेश्वर और अन्य ने भाग लिया।
Telangana के कृषि मंत्री सिंगी रेड्डी निरंजन रेड्डी अमेरिका के दौरे पर हैं। पहले दिन उन्होंने अयोवा राज्य की राजधानी डेस मोइनेस में राज्य के लेफ्टिनेंट गवर्नर एडम ग्रेग से मुलाकात की। मंत्री सिंगी रेड्डी निरंजन रेड्डी ने कहा कि अयोवा और Telangana राज्यों के बीच आपसी सहयोग होना चाहिए। मंत्री सिंगी रेड्डी ने उपराज्यपाल एडम ग्रेग को पिछले नौ वर्षों में मुख्यमंत्री केसीआर के नेतृत्व में Telangana राज्य को सर्वांगीण विकास के बारे में बताया। मंत्री सिंगारेड्डी निरंजन ने कहा कि कृषि प्रधान राज्य कहे जाने वाले अयोवा राज्य और Telangana राज्य में कई समानताएं हैं। मंत्री ने कहा कि दोनों राज्य खाद्यान्न, मुर्गी पालन और उपज के उत्पादन में नंबर एक बन गए हैं और भविष्य में दोनों राज्यों के बीच कई पहलुओं पर आपसी सहयोग के अवसर हैं। टीपीसीसी अध्यक्ष रेवंत रेड्डी की मौजूदगी में कांग्रेस पार्टी में शामिल होने का सिलसिला जारी है। गदवाल निर्वाचन क्षेत्र के कई लोग भाजपा और बीआरएस से कांग्रेस पार्टी में शामिल हुए हैं। कांग्रेस में पूर्व बाजार समिति अध्यक्ष वेंकटरामी रेड्डी, सेवानिवृत्ति एमईओ सत्यनारायण, एमपीटीसी शिव रेड्डी, ईश्वर, पूर्व एमपीपी गोविंद नायडू, सरपंच सुनीता, वार्ड सदस्य और कार्यकर्ता पार्टी में शामिल हुए। जुबली हिल्स स्थित रेवंत रेड्डी के आवास पर उन्हें खांडवा पहनाकर पार्टी में आमंत्रित किया गया। कई जिलों के दलित किसान इस बात से नाराज हैं कि पूर्व में कांग्रेस सरकार द्वारा उन्हें दी गई जमीनों को केसीआर सरकार हड़प रही है। उन्होंने कहा कि उन्होंने बड़ी संख्या निजी कंपनियों से जोड़ा जा रहा है। Telangana किसान कांग्रेस के तत्वावधान में गांधी भवन में रैतु गोसा कार्यक्रम का आयोजन किया गया। कई किसान ने भाग लिया और अपनी समस्याओं के बारे में विस्तार से बताया। रंगारेड्डी जिले के शबद मंडल के चंदनवेली गांव के दलित किसानों ने कहा कि वे अब तक लगभग 2000 एकड़ जमीन खो चुके हैं। प्रभावित किसानों ने कहा कि गजवेल निर्वाचन क्षेत्र, जिसका प्रतिनिधित्व खुद सीएम केसीआर करते हैं, में वरंगल मंडल की 1500 एकड़ जमीन हड़प ली गई और निजी कंपनियों को सौंप दी गई। इसी बीच अरुतला क्षेत्र के टांडा निवासियों ने कहा कि धरणी आने के बाद उन्हें भूमि अधिकार नहीं मिले हैं। राज्य कांग्रेस मामलों के प्रभारी माणिकराव ठाकरे मुख्य अतिथि थे और एआईसीसी सचिव रोहित चौधरी, राष्ट्रीय किसान कांग्रेस के उपाध्यक्ष कोदंडा रेड्डी और अन्य ने कार्यक्रम में भाग लिया। विधायक राजा सिंह ने बीआरएस और कांग्रेस पर जमकर हमला बोला। उन्होंने कहा कि वह जान ही क्यों न चली जाए, पर बीआरएस और कांग्रेस पार्टी में शामिल होने की गलती कभी नहीं करेंगे।
उन्होंने कहा कि उनका लक्ष्य Telangana को हिंदू राज्य बनाना है। अगर बीजेपी ने उन्हें टिकट नहीं दिया तो वह राजनीति छोड़कर हिंदू राज्य के लिए काम करेंगे। उन्होंने आलोचना की कि गोशा महल बीआरएस टिकट एमआईएम के हाथों में था और इसीलिए इसे लंबित रखा गया था। तोरूर तुर्कयांजल नगर पालिका रंगारेड्डी जिला सिकंदराबाद से तोरूर तक राजीव गृहकल्पा आरटीसी बस सेवा शुरू की गई है। राजीव गृहकल्प कॉलोनी में नक्का शिवलिंगम गौड़ ने नेतृत्व में कार्यक्रम हुआ। पिछले तीन साल से बस सेवा बंद होने से यात्रियों को काफ़ी परेशानी हुई है। उन्होंने कहा कि बस सेवा बहाल होने से कॉलोनियों के यात्रियों को काफ़ी सहूलियत होगी। डिपो मैनेजर ने रवि को उनकी तत्काल प्रतिक्रिया और बस की व्यवस्था के लिए धन्यवाद दिया। भूपाल रेड्डी कांग्रेस पार्टी के युवा नेता, राजीव गृहकल्प कॉलोनी के अध्यक्ष, साइदुलू कॉलोनी के लोग, छात्र कॉलेज के छात्र यात्रियों ने इस कार्यक्रम में भाग लिया। कारपोरेट मेडिसिन को गरीब लोगों तक पहुंचाने के लिए एस केयर हॉस्पिटल आगे आया है। हैदराबाद नामपल्ली में एस केयर अस्पताल का उद्घाटन अध्यक्ष श्रावंती श्रीधर और अस्पताल के प्रमुख डॉक्टर श्रीधर ने किया। उनका दावा है कि वे अस्पताल में दस रुपए में कॉरपोरेट इलाज मुहैया करा रहे हैं। उन्होंने कहा कि सेवा भाव के साथ सभी को बेहतर चिकित्सा सुविधा उपलब्ध कराने के संकल्प के साथ ये सेवाएं शुरू की गई। उन्होंने कहा कि उस्मानिया अस्पताल के वरिष्ठ डॉक्टर अपने अस्पताल में इलाज करेंगे। उन्होंने बताया कि वे पुराने शहर जैसे क्षेत्र में दस रुपए में ये सेवाएं प्रदान करके खुश हैं। श्रीधर ने सभी लोगों से राज्य सरकार द्वारा कॉरपोरेट अस्पतालों को रिश्वत के रूप में प्रदान की जाने वाली मुफ्त चिकित्सा देखभाल का उपयोग करने का आग्रह किया। उन्होंने कहा कि उनके पिता गांव में सिर्फ एक रुपए में दवा उपलब्ध कराते थे। उन्होंने कहा कि क्लिनिक की शुरुआत उनके पिता की प्रेरणा से हुई थी। चलो प्रगति भवन, Telangana कमजोर समुदाय समिति को बुलाया गया है। मन्नूरू कापू आत्मगौरव महाधर्म सेना का विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। उन्होंने प्रतिवर्ष पाँच हजार करोड़ से मन्नूरू कापू निगम स्थापित करने की मांग की। उन्होंने मांग की कि मन्नूरू कापू छात्र छात्रावास को बंदोबस्त बोर्ड से हटा दिया जाना चाहिए और मन्नूरू कापू को सौंप दिया जाना चाहिए। मन्नूरू कापू के प्रत्येक परिवार को जाति व्यवसायों की सहायता के तहत पाँच लाख आवंटित किए जाने चाहिए और जिन किसानों को नुकसान हुआ है उन्हें तीन एकड़ जमीन आवंटित की जानी चाहिए। जाति कृषि भूमि ईडब्ल्यूएस के अनुसार मन्नूरू कापू या बीसी के लिए विशेष 10% आरक्षण लागू किया जाना चाहिए। डी में 23% आरक्षण जोड़ने की मांग है।
दिवंगत एनटीआर की शताब्दी मनाने के लिए केंद्रीय वित्त विभाग ने सौ रुपए का स्मारक सिक्का जारी किया गया। सिक्का विमोचन समारोह कल राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के हाथों आयोजित किया गया। यह सिक्का आज सुबह 10 बजे से जनता के लिए उपलब्ध हो गया। एनटीआर सिक्का कैसे खरीदें? भारत सरकार टकसाल की वेबसाइट पर जाएं और ऑनलाइन खरीदें। वहीं इसे सीधे हैदराबाद से सैफाबाद और चेरलापल्ली में बिक्री केंद्रों से खरीदा जा सकता है। वहीं एनटीआर स्मारक सिक्कों के लिए तीन कीमतें तय की गई है। लकड़ी के बक्से में एक सिक्के की कीमत रुपए चार हजार आठ सौ पचास, प्रूफ फोल्डर पैक में सिक्के की कीमत चार हजार आठ सौ पचास रुपए है। चार हजार तीन सौ अस्सी यूएनसी फोल्डर पैक में सिक्के की कीमत रुपए है। चार हजार पचास तय किया गया था। ये सिक्के पचास प्रतिशत चांदी, चालीस प्रतिशत तांबा, पाँच प्रतिशत जस्ता और पाँच प्रतिशत नकल की मिश्र धातु से बनाए गए थे। यह धातु संयोजन सिक्के को हमेशा के लिए चमका देता है। टीएसपीएससी ने ग्रुप चार पदों के लिए आयोजित लिखित परीक्षा की प्रारंभिक कुंजी की घोषणा कर दी है। उम्मीदवारों को ओएमआर दस्तावेजों, मास्टर प्रश्न पत्र, कुंजी की इमेजिंग प्रतियां वेबसाइट के एम्बेड की जाएंगी। इसमें कहा गया है कि सात लाख तिरसठ हजार आठ सौ पैंतीस लोगों ने पेपर वन की परीक्षा दी और सात लाख इकसठ हजार अट्ठाईस लोगों ने पेपर टू की परीक्षा दी। ओएमआर शीट की प्रतियां 27 सितंबर शाम पाँच बजे तक उपलब्ध रहेंगी। टीएसपीएससी सचिव अनीता रामचंद्रन ने कहा कि प्राथमिक कुंजी पर आपत्तियां इस महीने की 30 तारीख से 4 सितंबर शाम पाँच बजे तक दर्ज की जानी चाहिए। समय सीमा समाप्त होने के बाद प्राप्त आपत्तियों को आयोग द्वारा उपलब्ध कराए गए बॉक्स में अंग्रेजी में दर्ज किया जाना चाहिए, जिस पर विचार नहीं किया जाएगा। टीएसपीएससी ने ईमेल और अन्य व्यक्तिगत अनुरोधों के माध्यम से प्राप्त आपत्तियों पर विचार करने के लिए स्पष्ट किया है। हैदराबाद के शमशाबाद एयरपोर्ट पर बम की धमकी भरी कॉल से हड़कंप मच गया। आज सुबह एक अज्ञात हमलावर ने कंट्रोल रूम को फोन कर कहा कि शमशाबाद हवाई अड्डे पर बम रखा गया है। तुरंत सतर्क अधिकारियों ने हवाई अड्डे पर गहन जांच की। बम निरोधक दस्ते द्वारा व्यापक जांच के बाद अधिकारियों ने पुष्टि की कि वहां कोई बम नहीं है। अधिकारियों ने बम की धमकी वाली कॉल को फर्जी बताया। उन्होंने बताया कि इस बीच इस घटना पर मामला दर्ज कर लिया गया है और फोन करने वाले व्यक्ति की तलाश शुरू कर दी गई है। शहर के घटकेसर में एक चेन स्नैचर ने जमकर उत्पात मचाया। उसने एक महिला की आंखों में मिर्ची झोंक दी और उसके गले से मंगलसूत्र चुरा लिया। घटना घटकेसर पुलिस स्टेशन के अंतर्गत शिवरेड्डी गुड़ा चौरस्ता में हुई।
चोर साढ़े तीन तोले की सोने की चेन चोर चुरा ले गया। पीड़िता कलवकुंटला मंजुला हनमकोंडा में एक सरकारी शिक्षक के रूप में कार्यरत है। इसी क्रम में मंजुला शिवरेड्डी गुड़ा चौराहे पर बस स्टैंड बस का इंतजार कर रही है। पीड़ित ने बताया कि वहां आए एक चोर ने उसकी आंख में मिर्ची का पाउडर डाल दिया और मंगलसूत्र चुराकर पास की झाड़ियों में भाग गया। पीड़िता की शिकायत के आधार पर पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। Telangana में बरसात के मौसम में भी लोग दिन में लू से बेहाल हो रहे हैं। उन्नीस सौ बहत्तर के बाद अगस्त के महीने में राज्य में सबसे कम बारिश दर्ज की गई। इस माह में मात्र चौहत्तर दशमलव चार मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। गौरतलब है कि सामान्य से साठ फीसदी कम है। कम से कम अगले महीने अच्छी बारिश की उम्मीद कर रहे किसान को मौसम विभाग ने एक कड़वी खबर दी है। अनुमान है कि अगले महीने भी बारिश की स्थिति ऐसी ही रहेगी। इस साल का मानसून करीब आठ साल बाद सबसे कमजोर हो गया है। अल नीनो के प्रभाव के कारण सितंबर में भी भारी बारिश की संभावना नहीं है। दरअसल इस साल दक्षिण पश्चिम मानसून देर से आया है। इसके परिणाम स्वरूप इस वर्ष जून में देश में कम वर्षा हुई। इसके बाद मानसून सक्रिय हुआ और देश भर में अच्छी बारिश दर्ज की गई। लेकिन Telangana की स्थिति अलग है, जो चिंताजनक है।